भारतीय रिजर्व बैंक यानी R B I के Governor Shaktikanta Das ने cryptocurrencies को लेकर एक बार फिर चेतावनी दी है। उन्होंने कहा कि cryptocurrency ने R B I के लिए गंभीर चिंता पैदा की है। Shaktikanta Das ने कहा कि एक regulator के तौर पर R B I के सामने cryptocurrency को लेकर गंभीर चिंता पैदा हो गई है। उन्होंने कहा कि माइक्रो इकोनॉमिक संतुलन और वित्तीय स्थिरता दोनों लिहाज से cryptocurrency चिंता पैदा करती है। दरअसल रिजर्व बैंक cryptocurrency पर बैन लगाना चाहता था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इसकी इजाजत नहीं दी। सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि इसके लिए केंद्र सरकार कोई नीति लेकर आए। अभी cryptocurrency को लेकर सरकार की कोई नीति नहीं है, जिसकी वजह से लोग धड़ल्ले से इसमें निवेश कर रहे हैं। cryptocurrency में निवेश काफी जोखिम भरा होता है, क्योंकि यह इंटरनेट की रहस्यमयी दुनिया में चलने वाली ऐसी डिजिटल मुद्राएं होती हैं जिनके ना तो मालिक का पता होता है और ना ही सोर्स का। Shaktikanta Das ने कहा कि cryptocurrency में निवेशकों की संख्या को बढ़ा चढ़ाकर बताया जा रहा है, हालांकि वॉल्यूम निश्चित तौर पर बढ़ाया जा रहा है। बड़ी तादाद में ऐसे निवेशक हैं जिन्होंने cryptocurrency में एक हजार या दो हजार रुपए लगाए हैं। Shaktikanta Das ने business standard B F S I summit में कहा कि R B I ने cryptocurrency पर सरकार को एक विस्तृत रिपोर्ट सौंपी है। सरकार इस रिपोर्ट पर सक्रियता से विचार कर रही है। Shaktikanta Das से जब यह पूछा गया कि क्या R B I cryptocurrency को रेगुलेट करेगा, तो उन्होंने इस पर टिप्पणी से इनकार कर दिया। बहरहाल रिजर्व बैंक की चिंता के बावजूद देश में cryptocurrency का क्रेज बढ़ता जा रहा है। cryptocurrency में निवेश बढ़ने से कॉइन डी सी एक्स अगस्त में यूनिकॉर्न बन गई थी। इसी तरह अक्टूबर में कॉइन स्विच कुबेर यूनिकॉर्न बन गई। वहीं रिजर्व बैंक खुद एक डिजिटल करेंसी लॉन्च करने पर काम कर रहा है। Shaktikanta Das ने कहा कि R B I एक फिएट करेंसी के डिजिटल वर्जन पर काम कर रहा है। साथ ही वह इस बात का भी आकलन कर रहा है कि डिजिटल करेंसी लाने पर वित्तीय स्थिरता पर क्या असर पड़ सकता है। रिजर्व बैंक के डिप्टी गवर्नर टी रविशंकर ने भी कुछ महीने पहले बताया था कि केंद्रीय बैंक अपनी खुद की डिजिटल करेंसी चरणबद्ध तरीके से पेश करने की रणनीति पर काम कर रहा है।